असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ मुर्तजा खान और आप देख रहे हैं मुर्तजा इस्टोरी दोस्तों सी ए यानि सिटीजन्शिप अमेंडमेंट को लेकर 40-45 दिन हो गए देश के अंदर 32 ज्यादा प्रोटेस्ट चल ला Hug दोस्तों चार राज्जों के अंदर विधनसबा में इसके खिलाब प्रस्टाफ भी पास हो गया केरला में पंजाब में राजिस्तान में और पच्छिन बंगाल में वहीं दोस्तों देश के अंदर तो प्रोटेस्ट चली रहा है आवाज उठी रही अब देश के बहार भी आवाज उठने लगे यूरोप यूनियन के देशों ने इसके खिलाफ एक बहुत ही बड़ा कदम उठा लिया हो भारती जं पर नए है तो चैनल को दरूर सब्सक्राइब हो बेल आइकन को दबाती ताकि मैं जब भी वीडियो लेकर आवंगो दोस्तों आपको बदेचल जाएगा देश के बाहर यूरोप यूनियन है यूरोप यूनियम में 28 देश आते हैं 28 देश आते हूं उसमें से 24 देशों ने इसके खिलाफ प्रस्ताव लाने की मांग करियो प्रस्ताव लेकर भी आगा हैं दोस्तों यूरोप यूनियन की संसद में इसके खिलाफ प्रस्ताव भी आगया है यानि नागरिक्ता संसोदन जो कानून है उसके खिलाफ प्रस्ताव भारत के यानि 370 और 370 को हटने के बाद जो मुबाइल इंटरनेट वो सब सेवान जो प्रतिवान लगाएंगे उसके उपर भी प्रस्ताव लेकर आएं यूरोप यूनियन में और वहीं दोस्तों जो नागरिक्ता कानून जो है इसको जो सम्विधान के खिलाफ बताया जारा आर्टिकल 14 के खिलाफ और आर्टिकल 15 के जो उलगन कर रहा है नागरिक्ता कानून उसके खिलाफ यूरोप यूनियन में जो 48 देशों उसके चोबित देशों ने इसकी मांग करी है अग दोस्तों बीजेपी के लिए बहुत ही बड़ा जटका सामने निकल कर आ रहा है छे पर अस्ताव जो लेकर आई यूरोप यून उसके खिलाफ जो प्रस्ताव लादेंगी मांग करी उस पर आपके कप्रतिक्रिया आप नीचे कमेंट में जरू सब्सक्राइब और बेल आइकूं को दबाते है टाकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आँगे तो आपको पता चल जाएगा जलिए इस वीडियो में इतना ही अफिलामो अलेगम